हेलो स्टूडेंट्स तो हम ज्ञान सागर का ग्यारहवां पाठ उस रात की बात, वो हम पाठ पूरा पढ़ चुके थे, लेकिन अभ्यास कार्य भी बाकी था। तो आशा है आपने पूरा पाठ अच्छे से पढ़ा होगा और प्रश्न उत्तर भी ज़रूर आपने ढूंढे होंगे। तो आइए आज हम प्रश्न उत्तर पर चर्चा करें। तो पाठ में से देखिए, पाठ में से कौन कौन से प्रश्न हैं? बुढ़िया के पैसे मांगने पर लेखक ने क्या समझा? ठीक है तो चलिए तो आप गलती ना करें इसके लिए। यहाँ पर आप देखेंगे कि पहला ही प्रश्न है कि बुढ़िया के पैसे मांगने पर लेखक ने क्या का समझा? ठीक है तो देखिए, उत्तर यहाँ पर है आपका पहला प्रश्न का कि बुढ़िया के पैसे मांगने पर लेखक ने उसे भिखारिन समझा, ठीक है समझ लिया। पर जब वह बुढ़िया कागज़ का टुकड़ा दिखाने लगी जिसमें कुछ दवाइयों के नाम लिखे हुए थे तो लेखक को लगा कि ये बुढ़िया ज़्यादा पैसे ऐंठने की कोशिश कर रही है, ठीक है। तो आपने ध्यान से लिखना है। और दूसरे, दूसरा प्रश्न है, रात में लेखक को डर क्यों लगने लगा? तो उसका उत्तर देखिए, लेखक की गाड़ी जहाँ खराब हुई थी वह एक बीहड़, वह एक बीहड़ जंगल था। वहाँ गीदड़ों की हुआ हुआ की आवाज़ें सुनाई पड़ रही थी। जंगली जानवरों के साथ साथ चोर लुटेरों का डर भी लेखक को सता रहा था, इसलिए रात में लेखक को डर लगने लगा, ठीक है। और तीसरा प्रश्न, लेखक को अपने उस दिन के व्यवहार पर शर्मिंदा क्यों होना पड़ा? तो देखिए तीसरे प्रश्न का उत्तर, लेखक को अपने उस दिन के व्यवहार पर शर्मिंदगी महसूस हो रही थी क्योंकि उसने बुढ़िया को ज़्यादा पैसे ऐंठने वाली समझकर उसकी मदद नहीं की थी और आज विपत्ति के समय उसे उसी बुढ़िया के घर में शरण मिली थी। चौथा प्रश्न, बुढ़िया के घर से लौटते समय लेखक ने क्या प्रण किया था? तो बुढ़िया के घर से लौटते समय लेखक ने यह प्रण किया कि आज के बाद वह मानवता को सबसे ऊंचा स्थान देगा और अपनी योग्यता अनुसार हर ज़रूरतमंद की मदद करेगा। जैसा कि मैंने पाठ पढ़ाते हुए कहा था, आप जितनी सहायता हो सके उतनी कीजिए। अगर किसी की मदद कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, पर कुछ मदद तो ज़रूर कीजिए। और मदद कोई धन से ही नहीं होती, तन, मन और धन तीन तरह से सेवा होती है। आप किसी भी प्रकार उनकी सेवा या मदद कर सकते हैं।
और उत्तर प्रश्न पांचवा था, बुढ़िया के चरित्र की कोई तीन विशेषताएँ लिखिए। तो देखिए बुढ़िया जो थी बुढ़िया की चारित्रिक विशेषताएँ हैं, वह एक ईमानदार स्त्री है, उसमें मानवीय संवेदना भरी हुई है है ना? तभी तो देखो दूसरों के दर्द को समझ जाती है, वह विपत्ति में पड़े लोगों की मदद करती है। तो ये आपके पाँच प्रश्न हैं। और छठा प्रश्न क्या है हमारा यहाँ किताब में देखेंगे कि नीचे दिए गए कथन किसने कहे, किससे कहे लिखिए। तो पहला कथन था, मेरा बेटा बहुत बीमार है तो उसका उत्तर देखिए, बुढ़िया ने लेखक से कहा, ठीक है? किसने कहा? बुढ़िया ने। किससे कहा? लेखक से कहा। तो आपने गलत नहीं लिखना है। और क, कह देना कि और घरों से मांग ले। तो ये किसने कहा था? लेखक की पत्नी ने बेटी से कहा, ठीक है? तो ये आप लिखेंगे। तो मैं एक बार इसको आपके सामने इसको कर देती हूँ ताकि आप पॉज करके लिख लें, ठीक है? प्रश्न एक और दो, तीसरा भी आ ही जाएगा। तीन प्रश्न आगे, ठीक है? पाठ में से तीन प्रश्न, इसको आप पॉज करके और आप लिख सकते हैं। और ये चौथा और ये पांचवा, ठीक है? और छठा भी दिखाई देते हैं। चौथा, पांचवा और छठा, ठीक है? तो इसको भी आप पॉज करके आप आसानी से लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न सात जो था हमारा नीचे प्रत्येक प्रश्न के चार चार उत्तर दिए गए हैं, उचित उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। वैसे तो हमने पढ़ते पढ़ते ही कर लिए थे, ठीक है, ये प्रश्न साझा। तो लेखक ने अपनी हम्म, लेखक ने अपनी बेटी से भिखारिन को क्या देने को कहा? तो क्या कितने कहे थे? दो रुपये कहे थे, चार, दो चार पैसे, पाँच रुपये या आठ रुपये, है ना? तो इसका सही उत्तर, इसका सही उत्तर होगा दो चार पैसे, ठीक है। अगला देखेंगे, लेखक को कितने महीने बाद शहर से दूर जाना पड़ा? तो तीन महीने बाद, पाँच महीने बाद, दो महीने बाद या छः महीने बाद, ठीक है। तो उसको तीन महीने बाद, ठीक है, शहर से दूर जाना पड़ा था। मिस्त्री को कौन बुलाकर लाया? तो बुढ़िया का बेटा, बुढ़िया का पति, बुढ़िया का भाई या स्वयं बुढ़िया। कौन गया था बुलाने? बुढ़िया का बेटा, ठीक है।
बुढ़िया ने लेखक को क्या खाने को दिया था? मक्के की रोटी और सरसों का साग था या गेहूँ की रोटी और पालक का साग था? बाजरे की रोटी और सरसों का साग या बाजरे की रोटी और बथुए का साग? तो इसका सही उत्तर बाजरे की रोटी, बथुए का साग। ठीक है? तो ये तो हमने पढ़ते पढ़ते अंडरलाइन भी किए थे। ठीक है? तो ये इसके उत्तर हैं, यहाँ आप देख सकते हैं। ठीक है? तो आपने सही जगह पर निशान लगाना है। ठीक है? तो आज के लिए आप इतना ही, क्योंकि प्रश्न उत्तर लिखने भी हैं आपने नोटबुक में। तो ये प्रश्न उत्तर और छठा प्रश्न किताब में करेंगे, सातवां प्रश्न भी बुक में ही करेंगे आप पेंसिल से। और पाठ में से जो प्रश्न हैं एक से लेकर पाँच तक, वो आप अपनी नोटबुक में करेंगे सुंदर हैंडराइटिंग में, without any spelling mistake. Okay, bye and thank you.